Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं बताने वाली हूँ ये blouse design जो आप देख रहे हैं, इसको मैंने प्रिंटेड फैब्रिक पे बनाया है एंड 28 साइज़ का बनाया है, विदाउट बकरम बनाया है। तो इसको किस तरीके से कट करना है एंड कैसे स्टिच करना है, इसकी सारी डिटेल्स मैं इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें बेस वाले फैब्रिक को डबल फोल्ड करके आयरन कर लेना है। आयरन करने के बाद हम blouse का लेंथ रखेंगे। Blouse का लेंथ है ट्वेल्व इंच, वन इंच मैंने मार्जिन के लिए रखा है, तो थर्टीन इंच पे मैंने मार्क किया है। आपका जो भी blouse का लेंथ होगा उसमें वन इंच प्लस करके ही इस तरीके से मार्क करेंगे। एंड मार्क करने के बाद हम शोल्डर रखेंगे, शोल्डर का विड्थ रखेंगे। तो आप अपने अकॉर्डिंग शोल्डर का विड्थ रखेंगे, आपका जो भी शोल्डर होगा उसका हाफ रखेंगे। तो यहाँ पे मैंने शोल्डर रखा है five point five inch. Mark करके हम स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। एंड लाइन ड्रॉ करने के बाद हमें आर्महोल रखनी है। तो आर्महोल है 28 के साइज़ के अकॉर्डिंग मैंने आर्महोल रखा है 5.75। आप अपने अकॉर्डिंग आर्महोल रखेंगे। मार्क कर लेने के बाद हमें स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है एंड नीचे के साइड से हम स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। नीचे वाली लाइन पे हमें चेस्ट की मार्किंग करनी है। तो चेस्ट है 28 इंच, उसका चौथाई भाग मैंने 7 इंच रखा है। आपका जो भी चेस्ट का मार्किंग होगा उसका चौथाई भाग रखेंगे and 2 inch extra margin के लिए रखेंगे। मार्क कर लेने के बाद हमें दोनों लाइन को इस तरीके से स्ट्रेट ड्रॉ कर लेनी है। एंड आर्महोल पे हम क्रॉस में 1 इंच के गैप पे इस तरीके से मार्क करेंगे। एंड मार्क करने के बाद हमें आर्महोल का शेप देना है। तो यहाँ पे मैं गोलाई में आर्महोल का शेप दूंगी। इस तरीके से हमने बैक पार्ट की मार्किंग कर ली है। मार्क कर लेने के बाद हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेना है। आर्महोल के साइड से भी हमें फैब्रिक को कट कर लेना है एंड ऊपर के साइड से भी हम फैब्रिक को कट कर लेंगे। मेन फैब्रिक को भी हमें इसी के साइज के अकॉर्डिंग कट कर लेना है। तो मेन फैब्रिक को मैंने चारों तरफ से हाफ इंच एक्स्ट्रा रखते हुए कट किया है। इसके बाद हम इस पर नेक डिज़ाइन की मार्किंग करेंगे। तो नेक का मैंने विड्थ रखा है 3 इंच एंड नेक का मैं लेंथ रखूँगी 10.5 इंच। आप अपने अकॉर्डिंग नेक का लेंथ बढ़ा सकते हैं, 11 इंच पे भी मार्क कर सकते हैं। एंड नीचे के साइड से भी मैंने नेक का विड्थ 3 इंच ही रखा है। एंड इस तरीके से मार्क करते हैं हमने स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लिया है। नीचे वाली लाइन के ऊपर से हमें 2.5 इंच पे इस तरीके से मार्क करना है एंड स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करके हम एक डब्बा बना लेंगे। डब्बे में हमें अनफोल्ड के साइड से इस तरीके से तिरछे लाइन ड्रॉ करनी है एंड ऊपर वाली लाइन पे हमें हाफ में इस तरीके से मार्क करना है। मीन्स कि 8 इंच है तो उसका हाफ हम 4 इंच पे मार्क करेंगे। जहाँ पे हमने मार्क किया है वहाँ पे हमें हाफ इंच के गैप पे बाहर के साइड में इस तरीके से मार्क करना है। एंड मार्क करने के बाद हम नेक डिज़ाइन की मार्किंग करेंगे। तो लाइन के अंदर से हमें इस तरीके से मार्क करना है, आप देख सकते हैं। मार्क को आप चाहें तो थोड़ा सा बढ़ा भी सकते हैं। एंड नीचे के साइड में हम इसी तरीके से मार्क करते हुए कोने को मिला लेंगे। तो इस तरीके से हमने नेक डिज़ाइन की मार्किंग कर ली है। थोड़ा सा इसको डार्क कर लेते हैं।
फैब्रिक के दूसरे साइड पे हमें नेक डिज़ाइन की सेम एज it marking करनी है। तो फैब्रिक को हम इस तरीके से पहले फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद हमें डिज़ाइन को इसके ऊपर छाप लेना है। एंड छाप लेने के बाद हम फैब्रिक को सीधी साइड में पलटेंगे। एंड पलटने के बाद हमें नेक की same as it marking fabric के दूसरे साइड पे कर लेनी है। इस तरीके से मैंने नेक की पूरी मार्किंग कर ली है, आप देख सकते हैं। एंड अब हम फैब्रिक को बीच से कट करेंगे। एंड इसके बाद हमें मेन फैब्रिक को भी बीच से कट कर लेना है। मेन फैब्रिक को राइट साइड पे रखना है तो दोनों पल्ले को हम राइट पे रखेंगे। एंड इसके ऊपर हमें बेस वाले फैब्रिक को रखना है तो बेस वाले फैब्रिक को हम दोनों के राइट पे रखेंगे, मीन्स की मेन फैब्रिक को राइट पे रखेंगे एंड उसके ऊपर हमें मार्किंग के साइड से बेस वाले फैब्रिक को रखना है एंड रख के हम पिन अप कर लेंगे। पिन अप कर लेने के बाद हमें नेक के ऊपर सिलाई लगानी है तो सबसे पहले हम लेफ्ट वाले साइड पे सिलाई लगाएंगे, मीन्स की लेफ्ट वाले पल्ले पे सिलाई लगाएंगे। तो उससे पहले हमें एक छोटा सा पट्टी तैयार करनी है, तो उसके लिए मैंने वन इंच का फैब्रिक लिया है। तो फैब्रिक को हमें एक साइड से फोल्ड करना है, फिर दूसरे साइड से फोल्ड करेंगे एंड बीच में फोल्ड करते हुए पतली सी पट्टी तैयार कर लेंगे। पतली सी पट्टी से हम लूप बनाएंगे, तो इसको हमें डबल फोल्ड में करके लूप बनाना है। तो उससे पहले हमें नेक के ऊपर सिलाई लगानी है, तो नेक के ऊपर हम मार्किंग के ऊपर ही सिलाई लगाएंगे। अब हम यहाँ पे लूप को अटैच करेंगे, तो लूप को हमें फोल्ड करना है। अनफोल्ड वाला जो साइड है उसको हम दोनों फैब्रिक के बीच में रखेंगे एंड जो खुला वाला हिस्सा है उसको हम बाहर के साइड में रखेंगे। ये पलटेगा तो सीधे साइड में आएगा, तो इस तरीके से आपको भी रख के स्टिच कर लेना है। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे। इसके बाद हमें बॉटम के साइड से सिलाई लगानी है, तो बॉटम के साइड से हमें हाफ इंच के गैप पे सिलाई लगा लेनी है। तो इस तरीके से मैंने सिलाई लगा लिया है। अब हम बीच के एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करेंगे, तो हाफ इंच के गैप पे फैब्रिक को रखते हुए हमें बीच के फैब्रिक को कट कर लेना है। इस तरीके से जो ट्रायंगल वाला शेप है उसके बीच से भी हम फैब्रिक को कट कर लेंगे। नेक के ऊपर हमें कट्स लगाना है, तो कोने पे हम कट्स लगाएंगे एंड ये कट्स हम फिनिशिंग के लिए लगाते हैं, तो सिलाई का ध्यान में रखते हुए हमें कट्स लगाना है, सिलाई हमारी नहीं कटनी चाहिए। एंड इस तरीके से हम पूरे नेक पे कट्स लगा लेंगे। नेक को हमें सीधी साइड में पलटना है, तो बेस वाले फैब्रिक को हम बैक के साइड में पलट कर नेक को हम सीधी साइड में पलट लेंगे। पलट लेने के बाद हमें इसके ऊपर आयरन कर लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स हम दूसरे पल्ले को स्टिच करेंगे, तो उसको हमें रखना है। सेम उसको भी मैंने पिन अप करके अटैच कर लिया है।
इसमें हम बॉटम के साइड से स्टिच करेंगे। मीन्स कि बॉटम के साइड से हम सिलाई लगाएँगे तो बॉटम के साइड से हमें हाफ़ इंच के गैप पे सिलाई लगानी है। उसके बाद हमें ट्रेंगल वाले शेप पे सिलाई लगानी है। इसमें हमें लूप अटैच करने की ज़रूरत नहीं है, इसमें हम बटन को अटैच करेंगे। तो उसके लिए हमें सिंपल सी सिलाई लगानी है। नेक के ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। पिंस को हमें निकाल लेना है एंड हाफ़ इंच के गैप पे हम फैब्रिक को रखते हुए एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे। ट्रेंगल का जो शेप है उसके बीच से भी हमें हाफ़ इंच के गैप पे फैब्रिक को रखते हुए एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेना है। अब हम कट लगाएँगे तो पहले कोने पे हम कट लगा लेंगे, उसके बाद हमें नेक के ऊपर कट्स लगा लेना है। सिलाई को ध्यान में रखते हुए हमें कट्स लगाना है। कट्स लगा लेने के बाद हमें नेक को सीधी साइड में पलटना है तो सेम उसी तरीके से हम बेस वाले फैब्रिक को बैक के साइड में पलटेंगे एंड नेक को हम सीधी साइड में पलट लेंगे। तो इस तरीके से आपको भी फिनिशिंग के साथ नेक को सीधी साइड में पलट लेना है। पलट लेने के बाद हमें नेक के ऊपर आयरन कर लेना है। आयरन करने के बाद हम बैक के साइड से दोनों फैब्रिक को अटैच करेंगे। दोनों फैब्रिक मीन्स की base fabric and main fabric दोनों को हम अटैच कर लेंगे। तो अटैच मैंने कर लिया है। एक्स्ट्रा फैब्रिक को हमें कट कर लेना है। तो फैब्रिक को हम कट टू कट कट करेंगे। इसके बाद हमें इसके बाद हमें बैक की टक्स को लगानी है। तो शोल्डर के बीच से हम फैब्रिक को इस तरीके से फोल्ड करेंगे एंड नीचे के साइड से फाइव इंच के लेंथ पे हम बैक के टक्स को लगा लेंगे। तो इस तरीके से मैंने टक्स को भी लगा लिया है, आप देख सकते हैं। इसी तरीके हमें दूसरे वाले पल्ले को भी स्टिच करना है तो उसके लिए हम दूसरे वाले पल्ले को लेंगे एंड बैक के साइड से हाफ़ इंच के गैप पे सिलाई लगाते हुए दोनों फैब्रिक को हम अटैच कर लेंगे। अब हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करना है तो फैब्रिक को हम कट टू कट कट करेंगे। एंड कट कर लेने के बाद हमें बैक के साइड से बैक के टक्स को लगानी है तो सेम उसी तरीके से हम शोल्डर के बीच से फैब्रिक को फोल्ड करेंगे एंड नीचे के साइड से फाइव इंच के लेंथ पे हम बैक के टक्स को लगा लेंगे। तो दूसरे पल्ले पे भी मैंने टक्स को लगा लिया है। नेक के ऊपर हमें सिलाई लगानी है तो सिलाई हम किनारे पे लगाएँगे एंड किनारे पे सिलाई लगाते हुए हमें पूरे नेक पे सिलाई लगा लेनी है। बॉटम के साइड से भी हमें किनारे पे सिलाई लगा लेनी है। तो इस तरीके से मैंने एक पल्ले को कंप्लीट कर लिया है। नीचे के साइड पे हम बढ़ाव पट्टी जोड़ेंगे तो मेन फैब्रिक का मैंने थ्री इंच का फैब्रिक लिया है। लेंथ इसके अकॉर्डिंग ही रखेंगे। फैब्रिक को नीचे के साइड में रखते हुए हमें स्टिच करना है। नीचे के साइड में हम बराबर करते हुए फोल्ड करेंगे एंड स्टिच लगा लेंगे।
बढ़ाव पट्टी के लिए जो हमने फैब्रिक को स्टिच किया है उसको हम बीच से इस तरीके से फोल्ड करेंगे एंड फोल्ड करने के बाद हमें एक बार और फोल्ड कर लेना है एंड इसके ऊपर हमें सिलाई लगानी है। तो सिलाई हम किनारे पे लगाएंगे। बढ़ाव की पट्टी को हम आई की पट्टी भी बोलते हैं। तो इस तरीके से हमें किनारे पे इसके ऊपर सिलाई लगानी है। सिलाई लगाने के बाद हम दो लाइन जितना छोड़ते हुए साइड में एक और सिलाई लगा लेंगे। फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने आई की पट्टी को अटैच कर लिया है। अब हम दूसरे वाले पल्ले को लेंगे एंड इसके ऊपर हमें नेक के ऊपर सिलाई लगानी है। तो ऑलरेडी मैंने सिलाई इसके ऊपर लगा लिया है, आप सिलाई लगा लीजिएगा। इसके बाद हमें घटाव की पट्टी जोड़नी है, मीन्स कि हम हुक की पट्टी को अटैच करेंगे। इसके लिए मैंने टू इंच का फैब्रिक लिया है। फैब्रिक को हम बीच से डबल फोल्ड करेंगे एंड फोल्ड करने के बाद हमें पल्ले के नीचे में रख के इसको स्टिच करना है, मीन्स कि राइट साइड पे रख के हम स्टिच करेंगे। आप देख सकते हैं राइट साइड हमारा नीचे में है, तो नीचे के साइड में मैंने रख के इसको स्टिच किया है। स्टिच कर लेने के बाद हमें फैब्रिक को बैक के साइड में पलटना है एंड इसके ऊपर हम सिलाई लगाएंगे। तो इसमें भी हमें किनारे पे सिलाई लगानी है। फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने हुक की भी पट्टी को अटैच कर लिया है। लूप के सामने हमें दूसरे वाले पल्ले पे बटन को टक कर लेना है। नीचे के साइड में हम आई और हुक बना लेंगे। फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने blouse का डिज़ाइन बना लिया है। blouse का डिज़ाइन आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। And thank you for watching my video. Please like and subscribe my channel. Thank you guys, thank you so much.